हेलो दोस्तों, welcome to PWOnlyIAS। Date है आज की 27 जून 2023 एंड आप सभी का स्वागत है आज के Prelim booster news Discussion के अंदर। आप यहाँ पर आज की न्यूज़पेपर देख सकते हो, राइट। अब देखो, जैसे हम बात करें ना मणिपुर की तो या हिंदू की बात कर लो, तो कंटिन्यूसली इसके ऊपर न्यूज़ आ रही है। पर एक्चुअल में बात क्या है ना, हमने इसको बहुत बार डिस्कशन करा हुआ है कुकी और जो मीटी कॉन्फ्लिक्ट था, ठीक है ना। तो बार बार इसको डिस्कशन करना पॉइंट नहीं बनता। हालांकि I understand कि ये जो सिचुएशन है काफ़ी ख़राब होती जा रही थी वहाँ पे काफ़ी टाइम के लिए, बट ओवरऑल हमने जो मुद्दा था वो समझ लिया था। अगर किसी स्टूडेंट ने मान लो जो नया जुड़ा है नहीं समझा है, तो देखो 6 मई का जो Prelim booster है ना, आप एक बार उसको जाके देखो। उसके बाद भी एक दो दिन हमने डिस्कशन किया इसको, पर 6 मई वाला जो Prelim booster था उसके अंदर एक्सटेंसिवली हमने डिस्कशन किया है। मैंने नीचे टाइम स्टैम्प भी लगा रखा है उस वीडियो के अंदर, ठीक है ना। तो आप सिंपली मीटी कम्युनिटी वाला जहाँ पे टाइम स्टैम्प होगा वहाँ पर जाके इस पर्टिकुलर टॉपिक को देखना, आपको बहुत अच्छे से टॉपिक समझ आ जाएगा कि आखिर दिक्कत थी क्या। Getting the point. एक दूसरी छोटी सी चीज़ और, इंडो यूएस के जो रिलेशनशिप्स हुए, ठीक है, जो बीच में पार्टनरशिप्स हुई, उसके रिगार्डिंग मैंने कल रात ही वीडियो रिकॉर्ड किया है, ठीक है, अभी अपलोड नहीं हुआ है, I think आज हमारी टीम अपलोड कर देगी, तो उसको भी आप देख लीजिएगा। मैं सोच रहा हूँ कि सिमिलर ही एक ऐसा वीडियो इंडिया और इजिप्ट के रिलेशनशिप्स के रिगार्डिंग भी बनाऊँ, तो वो भी मैं आने वाले दिनों के अंदर अपलोड करवा दूंगा, ठीक है। बट ये I think आज हो जाएगा इंडो यूएस वाला, मेरी तरफ से लेक्चर ये बन चुका है, राइट। अब इसी तरह से वीकेंड के ऊपर आप लोगों ने सुना भी होगा, जैसे जो वैगनर चीफ है इन्होंने रिस्पॉन्ड किया है, तो थोड़ा इसके बारे में समझ लेते हैं आखिर वैगनर ग्रुप क्या है और ये वैगनर एग्रीमेंट की क्या बात हो रही है। देखो दरअसल में ना कुछ होते हैं हमारे पास जो मर्सनरीज बोलते हैं हम उनको। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर मर्सनरी का मीनिंग क्या है। देखो कुछ होते हैं कि जो लोग देश के लिए लड़ते हैं, ठीक है, पर कुछ होते हैं एक ऐसा सोल्जर जो किसी भी कंट्री के लिए लड़ लेगा या किसी भी ग्रुप के लिए लड़ लेगा जो उसको ज़्यादा पैसे देगा, ठीक है ना। तो ये सिर्फ क्या करते हैं, पैसे के लिए लड़ने वाले लोगों को बोलते हैं मर्सनरी, ठीक है। अब इसी तरह से जो जो राष्ट्रपति हैं रशिया के व्लादिमीर पुतिन, उनका एक शेफ हुआ करता था, ठीक है, शेफ मतलब बावर्ची, उसका नाम क्या था, प्रिगोजिन। अब ये बावर्ची हुआ करते थे, पर पुतिन को इनके ऊपर काफी ट्रस्ट था, तो धीरे धीरे होता क्या गया, इनको ना एक प्राइवेट आर्मी बनवाई गई, उस प्राइवेट आर्मी का ये कमांडर बना दिए गए, इसी को हम बोल रहे हैं वैगनर चीफ प्रिगोजिन, ठीक है। अब धीरे धीरे क्या होता गया, ये थोड़ा अपने जो प्रेसिडेंट थे पुतिन, उनके साथ थोड़ा इनके डिफरेंसेस आते गए, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल अभी ये कहाँ पे लड़ रहा था, जो वैगनर ग्रुप है ये लड़ता हुआ हमें देखने को मिल रहा था यूक्रेन के अंदर। तो उन्होंने बोला ये जो वैगनर ग्रुप के चीफ हैं कि नहीं, कंट्री को एक नया प्रेसिडेंट मिलेगा और ये मॉस्को की तरफ वापस बढ़ने लगे। कहने का मीनिंग क्या, एक कू की बात होने लगी, एक तख्ता पलट की यहाँ पे बात होने लगी कि ये अपने ही प्रेसिडेंट के अगेंस्ट बोलने लगे कि नहीं हमारा प्रेसिडेंट सही नहीं कर रहे हैं। अब ऐसे टाइम के ऊपर क्या हुआ, काफ़ी क्वेश्चन मार्क उठे, पता नहीं कैसे मॉस्को अपने आप को बचा पाएगा, क्योंकि देखो इस ग्रुप में भी ना ऐसा नहीं है जो प्राइवेट आर्मी की बात करें कोई छोटा आर्मी थी, नहीं, ये ऐसा मान रहे हैं कि टोटल लगभग पचास हज़ार लोग आज के टाइम पर, जो पचास हज़ार सोल्जर्स यहाँ पर इस ग्रुप के अंदर देखने को मिल रहे थे, ठीक है। तो ऐसे टाइम पे बहुत क्वेश्चन मार्क उठे कि पता नहीं रशिया का फ्यूचर क्या होगा। पर एक यहाँ पर अब डील साइन हो चुकी है, जहां पर हमें डील कौन सी देखने को मिली है, बिटवीन जो बेलारूस, बेलारूस के आप जानते होंगे वहाँ के जो लीडर है लुकाशेंको, तो उन्होंने काफ़ी पॉइंट रोल प्ले किया। तो उसकी वजह से क्या हुआ है, जो प्रिगोजिन है ना, इन्होंने जो रशिया की तरफ ये वापस मुड़ रहे थे उसको ख़त्म कर दिया। एक तरह से जो कू है अब वो समाप्त हो चुका है। अब इसके अंतर्गत क्या होगा, इस डील के अंतर्गत जो क्रिमिनल केसेस होंगे प्रिगोजिन के अंदर वो हटा दिए जाएंगे, ठीक है। रशियन प्रेसिडेंट उनको पर्सनली जानते थे बीस साल से भी ज़्यादा, तो उन्होंने बोला है कि हम ये सारे केसेस इनके ऊपर हटा देंगे। जो कहीं ना कहीं जो फाइटर्स थे जो इस मार्च फॉर जस्टिस की तरफ बढ़ रहे थे, जो वापस रशिया के अंदर मॉस्को के ऊपर अटैक करने के लिए बढ़ रहे थे, उनके ऊपर भी कोई यहाँ पर इस तरह का एक्शन नहीं लिया जाएगा। एंड अकॉर्डिंगली ये वापस यूक्रेन की तरफ वापस बढ़ जाएंगे। तो एक तरह से सारी सिचुएशन वैसी ही है जैसे कुछ दिन पहले थी। तो ये बस एक तरह से आप कह सकते हो चौबीस घंटे का एक हमें यहाँ पे एक तख्ता पलट की कोशिश यहाँ पे देखने को मिली थी बाय द वैगनर ग्रुप, ठीक है। ऐसा भी कुछ रिपोर्ट्स बोलती हैं कि इस ग्रुप के अंदर जो प्राइवेट आर्मी की बात कर रहे हैं, लगभग अस्सी परसेंट जो ट्रूप्स थे ना वो जेलों से रिक्रूट किए गए थे, ठीक है ना। धीरे धीरे पहले ये जो कंपनी थी बहुत ही छोटे लेवल पे ग्रुप ऑपरेट कर रही थी, लगभग पाँच हज़ार फाइटर थे, पर धीरे धीरे आज के टाइम पर ऐसा देखने को मिला लगभग पचास हज़ार फाइटर हमें यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। अफ्रीका हो गया, वेस्ट एशिया हो गया, सीरिया, सूडान, माली, इन डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज के अंदर यहाँ पर इस ग्रुप ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे प्ले किया था, ठीक है ना। तो काफ़ी न्यूज़ में रहा था ये संडे मंडे दोनों दिन, ठीक है। तो इस वजह से काफ़ी न्यूज़ में अभी भी चल रहा है। तो मेक श्योर कि आपको ये वैगनर ग्रुप के बारे में और ये जो अभी रिसेंटली जो वैगनर एग्रीमेंट हुआ है इसको पता होना चाहिए, ठीक है। तो एक बात जो है, दो हज़ार चौदह में ना रशिया ने क्रीमिया को एनेक्स किया था, उस टाइम पर भी रशिया और यूक्रेन के बीच में ऐसी सिचुएशन बनी थी, तब जाके हमें इस वैगनर ग्रुप का पहली बार हमें पता लगा था। और आज के टाइम पर आप देख सकते हो इसके नए हेडक्वार्टर्स हमें सेंट पीटर्सबर्ग में देखने को मिल जाते हैं, राइट। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे बढ़े उससे पहले एक छोटे से इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए। काफ़ी बार देखो हम लोग अपना सिलेबस तो कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं, बट ये नहीं पता होता कि एक्चुअल में क्या हम उसको अप्लाई कर पाएंगे, क्या हम उसके बेसिस के ऊपर हम अब अच्छे से एमसीक्यू प्रैक्टिस के लिए अच्छे से रेडी हैं या नहीं है, क्या प्रीलिम्स में अच्छा होगा या मेंस अच्छा होगा। तो द थिंग इज हमारी टीम ने इस पर्टिकुलर इशू को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर एक प्रोग्राम लाया, that is IDMP, that is Integrated daily MCQ and mains answer writing program. इसके अंदर क्या होगा, आपको प्रीलिम्स के टेस्ट भी मिलेंगे, आपको मेंस के टेस्ट भी मिलेंगे। जैसे लेट्स से आपने कोई टॉपिक पढ़ा, कोई आप इकोनॉमी का टॉपिक मान लीजिए, ठीक है, तो इकोनॉमी के उस टॉपिक को आपके पढ़ने के बाद आप साथ ही साथ उसकी एमसीक्यू प्रैक्टिस कर लोगे, साथ में उसकी मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी हो जाएगी। तो इस तरह से क्या हुआ, चाहे प्रीलिम्स की बात हो मेंस की बात हो, दोनों तरह से आपका वो पूरा टॉपिक अच्छे से कंप्लीट हो गया है। अब आप आराम से कहीं ना कहीं एग्जाम में उस पर्टिकुलर उस पर्टिकुलर टॉपिक को अच्छे से टैकल कर पाओगे। तो ये पर्टिकुलर कोर्स कल ही स्टार्ट हुआ है 26 जून को ही, तो मेक श्योर आप हमारी जो वेबसाइट है PWOnlyIAS.com वहाँ पर जाके इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। कुछ भी डाउट्स हैं तो हमें 9920613613 पे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो। अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, थोड़ा हमें जीरा के बारे में डिस्कशन करना है। देखो यूपीएससी 2023 का अगर आपने प्रीलिम्स देखा होगा ना, तो कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी आए हैं, जैसे फॉर एग्जांपल नाइगर सीड्स के बारे में डिस्कशन था उसके ऊपर, मतलब यूपीएससी 2023 का जो प्रीलिम्स था, ठीक है ना, तिल के बारे में पूछा गया था। तो इस तरह से हमें जीरा अभी न्यूज़ में रहा है पिछले कई दिनों से, तो थोड़ा जीरे के बारे में भी हमें पता होना चाहिए। देखो दरअसल में क्या है ना, जब हम बात करते हैं जीरा की, तो जीरे की ना जो प्राइजेज हैं बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से पिछले कुछ दिनों के अंदर हमें बढ़ती हुई देखने को मिली है। ये रदर शीट से पिछले एक दो सालों में इसके जीरा के जो दाम हैं बहुत तेज़ी से बढ़े हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर इसके दाम क्यों बढ़ रहे हैं। देखो कोई भी चीज़ इकोनॉमी के अंदर ना जब किसी चीज़ के दाम बढ़ते हैं, कहीं ना कहीं उसके पीछे का कारण क्या होता है, डिमांड और सप्लाई, ठीक है। इसके बीच में एक तरह का जब मिसमैच आ जाए ना, तब हमें प्राइजेस देखने को मिलते हैं। तो देखो जीरा की डिमांड तो है, ठीक है, पर उसकी सप्लाई में कमी आ गई है। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर सप्लाई में क्यों कमी आ गई है। देखो अगर मैं थोड़ा डेटा बताऊं ना, तो लगभग हम लोग 9.12 लाख टन इतना प्रोडक्शन होता था 2019-20 के अंदर। अब ये घटकर 7.12 लाख टन के आसपास या 7.25 लाख टन के आसपास हमें यहाँ पे देखने को मिल गया है। तो काफ़ी अच्छी खासी सप्लाई के अंदर कमी आई है एंड अकॉर्डिंगली उस वजह से क्या हुआ है, उस वजह से हमें जीरे के बहुत तेज़ी से दाम बढ़ते हुए देखने को मिले हैं। थोड़ा सा ना इसको समझना पड़ेगा आखिर जीरा मतलब बनता कैसे है, वो सारी चीज़ें। अगर आप नोटिस करोगे ना तो इंडिया लगभग 70% दुनिया का जीरा इंडिया ही प्रोड्यूस करता है, देख रहे हो। और जो बाकी 30% है वो सीरिया, टर्की, यूएई, ईरान यहाँ से आता है, ठीक है ना। तो 70% तो इंडिया के ऊपर ही पूरी डिपेंडेंस है दुनिया की, ठीक है। उसके अंदर भी अगर आप नोटिस करो तो जो गुजरात हो गया और राजस्थान, यही लगभग इंडिया में सारा जीरा प्रोड्यूस करते हैं, ऑलमोस्ट सारा, ठीक है। 99.7% जो है वो यही दो कंट्री, दो जो स्टेट्स हैं वो प्रोड्यूस करती हैं, और गुजरात यहाँ पे हमें लार्जेस्ट प्रोड्यूसर जीरा का देखने को मिल जाता है। अब जीरा के बारे में इश्यूज पता क्या है कि जीरा बहुत ही सेंसिटिव क्रॉप है, मतलब बहुत ही वेदर सेंसिटिव है। अगर मान लो थोड़ी सी बारिश ज़्यादा होगी तो अकॉर्डिंगली जीरा की फसल खराब हो जाती है। तो बिल्कुल भी हैवी रेनफॉल नहीं होनी चाहिए, ह्यूमिडिटी नहीं होनी चाहिए, सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट हो तो अच्छी बात है, ठीक है। तो इस तरह का अगर सिचुएशन हो तभी ये चीज़ अच्छे से वर्क करती है। अब देखो अभी रिसेंटली क्या हुआ, मार्च के महीने के अंदर ना कुछ हमें बारिशें देखने को मिली, ये अनसीजनल रेन थी, और जब भी अनसीजनल रेन होगी तो क्या होगा, उतना प्रोडक्शन नहीं होगा, प्रोडक्शन नहीं हुआ तो प्रोडक्शन के अंदर कमी आई। हमारे पास पहले से ही जीरे की पहले ही कमी चल रही थी, इन्वेंट्री में काफ़ी कम जीरा था और प्रोडक्शन भी कम हुई, तो कहीं ना कहीं ओवरऑल जो जीरा है इस बार वो काफ़ी कम है। ऊपर से अगर आप नोटिस करो ना तो हमारी डिमांड भी बढ़ रही है जीरा की। आप लोग देखते होंगे जैसे फॉर एग्जांपल आप चावल के अंदर जीरा डाल के खाते होंगे, ठीक है ना, सॉफ्ट ड्रिंक्स के अंदर लोग जीरा खाते हैं और बहुत सारी सब्जियों के अंदर जीरा डाला जाता है, तो जीरे का यूज़ बढ़ता है। और साथ में जैसे जैसे हमारी कोविड नाइन्टीन रेस्ट्रिक्शंस अब तो काफ़ी कम हो गई हैं, उससे क्या होगा, उससे ट्रैवल बढ़ रहा है, उससे लोग होटल्स रेस्टोरेंट में बहुत ज़्यादा जा रहे हैं एंड अकॉर्डिंगली होटल्स रेस्टोरेंट्स की डिमांड बढ़ रही है। तो हुआ क्या, सप्लाई नीचे आ गई, डिमांड ऊपर जाती रही, तो हो गया ना बहुत मेजर मिसमैच। और जैसे ही मेजर मिसमैच आएगा अकॉर्डिंगली जीरा के प्राइसेस तो बढ़ने ही बढ़ने हैं। तो यही चीज़ हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है। थोड़ा अगर और देखें तो ये एक तरह की राबी क्रॉप है जिसको ग्रो किया जाता है कब, अक्टूबर से नवंबर के टाइम के ऊपर, और फरवरी मार्च में इसको हार्वेस्ट कर लिया जाता है। थोड़ा सा मॉडरेटली कूल और ड्राई क्लाइमेट इसको चाहिए होता है। लोमी सॉइल के अंदर जहाँ पर प्रॉपर अच्छा ड्रेनेज होता है वहाँ पर ही अच्छे से ग्रो करता है। मैंने आपको जैसा बताया था गुजरात और राजस्थान दो ऐसे जगह हैं, तो गुजरात में भी आप देख सकते हो सौराष्ट्र, कच्छ, ये वाले सारे एरियाज में, क्योंकि आप नोटिस करो ना, अगर मैंने क्या बोला ये ड्राई एरियाज में ग्रो करता है, तो इंडिया में ड्राई एरियाज कहाँ पर हैं, वो तो सर राजस्थान गुजरात में ही है, ठीक है ना, मतलब मोस्टली। तो यहाँ पर से अच्छे ग्रोथ हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। एक बात आपको ध्यान में रखनी है, ऊंझा करके एक जगह है, ठीक है, यहाँ पर जीरा सबसे ज़्यादा कल्टीवेट होता है एंड अकॉर्डिंगली वहीं की जो मार्केट है वो एक तरह से प्राइस सेटिंग मार्केट की तरह काम करती है कि कितना प्राइस है। तो जब मैं प्राइजेस की बात कर रहा हूँ ना, जीरा के दाम बढ़ रहे हैं, तो इसी पर्टिकुलर मार्केट की मैं बात कर रहा हूँ, काफ़ी तेज़ी से यहाँ पे हमें दाम बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। बाकी आप सभी जानते होंगे, देखो जीरा के बेनिफिट्स हैं, आपके पेरेंट्स आपके मम्मी पापा भी बताते होंगे कि जीरा अच्छी चीज़ है, एंटीबैक्टीरियल इफेक्ट्स होते हैं, कोलेस्ट्रॉल को ये कम करता है, कुछ मेडिसिन वेटरनरी जो मेडिसिन होती हैं वहाँ पर भी इसको यूज़ किया जाता है, ठीक है ना। मेडिटेरेनियन और सदर्न एशिया में आपको ये नेटिव देखने को मिल जाएगा। पाउडर फॉर्म में भी जीरा पाउडर भी आप लोग यूज़ करते होंगे अपने खाने के अंदर, अपनी फूड डिशेस के अंदर। तो इस तरह से काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे जीरा हमारी लाइफ का इंपॉर्टेंट एक पार्ट बन जाता है। अगले टॉपिक की तरफ आगे बढ़े, that is white rumped vultures. अभी न्यूज़ क्या है कि जो हमारा पिंजौर हरियाणा में जटायु कंजर्वेशन ब्रीडिंग सेंटर है, वहाँ से 20 वाइट रम्प्ड वल्चर्स को प्लान किया जा रहा है, उनको भेजा जा रहा है कहाँ पे, भोपाल के अंदर, ठीक है। वल्चर कंजर्वेशन ब्रीडिंग सेंटर, वहाँ पे इनको शिफ्ट किया गया है। किसने शिफ्ट किया है? बॉम्बे नेचुरल हाउसिंग सोसाइटी के द्वारा अच्छे से इस कॉपरेशन को किया गया। बॉम्बे नेचुरल हाउसिंग सोसाइटी क्या है, सॉरी हिस्ट्री सोसाइटी क्या है, ये एक तरह की एक एनजीओ है, ये बात आपने ध्यान में रखनी है। यूपीएससी ऑलरेडी इसके ऊपर क्वेश्चन पूछ चुका है कि क्या है, क्या ये इंटर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है या एनजीओ है, तो आपको बताना है कि हाँ ये एक नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। यहाँ पर आप देख सकते हो वाइट रम्प्ड वल्चर के बारे में, ठीक है ना। यहाँ पर आप देख सकते हो इसकी एक डार्क बॉडी है, राइट।
साथ ही साथ इनके ना नेक के ऊपर एक आपको वाइट कॉलर देखने को मिलेगा, ये काफ़ी इनका डिस्टिंक्टिव फीचर है। तो ये वाइट कॉलर का ऑन द नेक, ये बात आप इनके रिगार्डिंग ध्यान में रखोगा। जो बैक होती है इनकी वाइट होती है, ठीक है ना, और एक इनके विंग्स के ऊपर एक तरह की ग्रे शाइन हमें देखने को मिलती है। अब देखो वल्चर्स के बारे में ना एक इंटरेस्टिंग चीज़ जो आपको डेफिनेटली जाननी चाहिए वो है विद रिगार्ड्स टू डाइक्लोफेनेक। कुछ लोगों को ऑलरेडी पता भी होगा, बट बाकियों के लिए मैं थोड़ा सा इसको बता दूं। हमारे यहाँ पे इवन इंडिया में या पूरी दुनिया में भी अगर बात करें तो वल्चर्स की पॉपुलेशन ना काफ़ी अच्छी खासी होती थी अगर आप आज से 25 साल पहले जाओ, पर हम ना हर साल दर साल इनकी पॉपुलेशन काफ़ी कमी आती गई। काफ़ी सालों तक तो हमें पता ही नहीं लगा कि क्या रीज़न है इनकी पॉपुलेशन कम होने के पीछे। फिर हमें पता लगा कि ये एक दवाई है डाइक्लोफेनेक, ये इसके पीछे का रीज़न है। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर डाइक्लोफेनेक कैसे एक रीज़न हो सकती है। देखो ये एक तरह की ड्रग है, हम अपने जो लाइव स्टॉक होते हैं ना, जैसे पशुओं को, उनको लगाते हैं। क्यों लगाते हैं? क्योंकि हो सकता है उनको कुछ दर्द हो, कुछ वाउंड हो, मतलब कुछ कुछ अलग तरह की बीमारी हो, उस पर्टिकुलर केसेस के अंदर उनको डाइक्लोफेनेक उनको दी जाती है, ठीक है। पर इंडिया में जैसे या इवन बाकी कंट्रीज में भी कई बार हो जाता है कि ना इसको थोड़ा हम ज़्यादा देने लग जाते हैं। गेटिंग द पॉइंट. एक तो चलो ठीक है बीमारी के अंदर दिया ही, कई बार हमें लगता है यार कि अच्छा इस दवाई को देंगे तो कहीं ना कहीं हमारा जो पशु होगा वो थोड़ा अच्छे से थोड़ा एक्टिव परफॉर्म करेगा, है कि नहीं। तो इस वजह से हमने ज़्यादा उसको एडमिनिस्टर किया। और आप लोग जानते हो वल्चर्स क्या करती हैं, वल्चर्स कहीं ना कहीं जो जो डेड एनिमल्स होते हैं उनके कारकैसेस को खाती हैं, बिल्कुल सर। तो जब ना वल्चर्स के अंदर भी ये डाइक्लोफेनेक जाएगी, तो जब वल्चर्स के अंदर डाइक्लोफेनेक जाती है ना, उससे वल्चर्स की डेथ हो रही थी। ये काफ़ी रिसर्च के बाद हमें पता लगा। फिर उसके बाद देखो हमने बहुत सारे स्टेप्स लिए, डाइक्लोफेनेक को एक तरह से इसका यूज़ बहुत ही कम कर दिया गया है, ठीक है ना। अब एक, एक तरह से बैंड ही है एक तरह से। तो ये सारी चीज़ें हमें डाइक्लोफेनेक का पता होना चाहिए। ये भी यूपीएससी का आज से काफ़ी साल पुराना मतलब क्वेश्चन है, ये कोई रिसेंट टाइम्स के नहीं, बट अदरवाइज बहुत टाइम पहले ये पूछा गया था। तो वल्चर्स के बारे में एक तो चलो ये चीज़ पता होनी चाहिए। बाकी साथ में अगर आप नोटिस करो तो आप जानते ही होंगे सिटीज़ हो गया, टाउन, विलेजेस, हर जगह हमें ये देखने को मिल जाती हैं जो वल्चर्स होती हैं। हिली एरियाज में थोड़ी कम देखने को मिलती हैं, पर ऐसा नहीं है कि नहीं मिलती, मिल जाती हैं पर कम देखने को मिलती हैं। बाकी अगर आप नोटिस करो तो इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, तो जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट है ना, इसमें ज़्यादातर हो गया, और जो साउथ ईस्ट एशिया हो गया वहाँ पर ज़्यादातर हमें ये देखने को मिलती हैं। डेड एनिमल्स के रिमेन्स के ऊपर ये फीड करती हैं। फिशेज हो गया, जहाँ पे मतलब मान लो जो लेक्स के ऊपर जो ड्राई आउट हो चुकी हैं वहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। ये एक सोशल एनिमल है कि आपस एक झुंड में, मतलब एक तरह से इकट्ठे हो गए, ये तरह से फ्लॉक करती हैं, राइट। लूज कॉलोनीज हो गया। डार्क होने से पहले लगभग दो घंटे का रेस्ट करती हैं। लगभग इनकी जो फ्लाइट स्पीड होती है वो पचास से पचपन माइल्स पर आवर होती है। ये देखो छोटे छोटे फैक्ट्स है, ठीक है ना। और मैं फैक्ट एक्चुअली में थोड़ा इसलिए ज़्यादा आपको आजकल फोकस कर रहा हूँ, द रीज़न इस कि अगर आप यूपीएससी 2023 प्रीलिम्स का पेपर देखोगे तो यूपीएससी ने काफ़ी ना अंदर जाके भी कुछ फैक्ट्स पूछे हुए हैं, तो ये फैक्ट्स भी हमारे लिए ध्यान रखने ज़रूरी बन जाते हैं।
नॉर्मली पैंतीस हज़ार फीट से ऊपर ये नेस्ट नहीं करती, बट डेफिनेटली इनकी हाइट कितनी तक जा सकती है, मतलब कितने हाइट तक ये सोर कर सकती हैं, अप टू नाइन थाउजेंड फीट। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए, ठीक है। स्कैवेंजर की तरह काम करती हैं बेसिकली। स्कैवेंजर क्या होता है, कोई भी बर्ड को बोल सकते हो, कोई एनिमल को बोल सकते हो जो डेड एनिमल्स के ऊपर फीड करता है पर उसने खुद नहीं उनको मारा होता, इनको बोलते हैं स्कैवेंजर्स, राइट। आईयूसीएन स्टेटस इनका क्रिटिकली इंडेंजर्ड है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंतर्गत ये शेड्यूल वन के अंदर इनका प्रोटेक्शन है। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे चलते हैं, that is G twenty tourism meet. देखो इस पर्टिकुलर टॉपिक को थोड़े से दिन हो गए हैं, मैं वीकेंड पे देख रहा था जब संडे को, तो ये वाला टॉपिक एक थोड़ा हमने मिस कर दिया था, तो इसको आज हम डिस्कस कर लेते हैं। अभी रिसेंटली लास्ट वीक की बात है कि गोवा के अंदर जी ट्वेंटी के टूरिज्म की, टूरिज्म मिनिस्टर्स की हमें मीटिंग देखने को मिली और वहाँ पर ना Goa road map for tourism इसको अडॉप्ट किया गया। इसको आप ना अपने मेंस के एग्जाम में भी एज एन वैल्यू एडिशन डाल सकते हो कि अभी रिसेंटली इसको भी हमने अडॉप्ट किया है। अब आप नोटिस करो, जब भी हम बात करते हैं टूरिज्म की, तो टूरिज्म कैसा होना चाहिए हमारा, सस्टेनेबल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि टूरिज्म की वजह से वहाँ की जो लोकल इकोलॉजी है उसको हम नुकसान पहुँचाएँ, वहाँ के एनवायरनमेंट को नुकसान पहुँचाएँ, इन सभी चीज़ों को हमें रोकना होगा। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर ना पांच प्रायोरिटीज़ की हमने बात करी है, दैट इज़ ग्रीन टूरिज्म की, डिजिटलाइजेशन की, प्रॉपर स्किल्स लाने की, टूरिज्म के अंदर हम एम एस एम ईज़ की जो micro small and medium enterprises होती हैं, और डेस्टिनेशन मैनेजमेंट, ये पांच प्रायोरिटीज़ हमें यहाँ पे देखने को मिली हैं इस पर्टिकुलर टूरिज्म मीट के अंदर। साथ में ही एस डी जी ऑनलाइन डैशबोर्ड्स के थ्रू हम देखेंगे कैसे कैसे कौन सी किस जगह ने कुछ अच्छी चीज़ करी है, कैसी अच्छी केस स्टडीज़ हैं, उनको फिर हम यूज़ करेंगे अपने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करने के लिए। तो इस बात को ना कि Goa road map for tourism, आप इस पर्टिकुलर चीज़ को मत भूलिएगा। काफ़ी सारे लोग नए होंगे, उनको थोड़ा मैं जी ट्वेंटी के बारे में बता देता हूँ। देखो दरअसल में ना एक ऑर्गेनाइजेशन हुआ करती थी जी सेवन, ठीक है ना। जी सेवन के अंदर सर कौन कौन सी कंट्रीज आती हैं, रदरा से पहले जी सिक्स हुआ करती थी। ये छह कंट्रीज आई एक बार साथ में नाइनटीन सेवेंटीज़ के अंदर। उस टाइम पर दुनिया में ऑयल क्राइसिस चल रहा था, तो इकोनॉमी को थोड़ा ठीक करने के लिए France, Germany, Italy, Japan, UK, USA, ये छह कंट्रीज पहले साथ में आई। फिर बाद में कुछ साल बाद इन्होंने कनाडा को भी ऐड कर लिया, तो वो क्या बन गया, जी सेवन बन गया। फिर बाद में इन्होंने रशिया को भी ऐड कर लिया, तो वो बन गया जी एट। अब काफ़ी साल तक जी एट ही काम करता रहा, पर रशिया ने ना दो हज़ार चौदह में क्रीमिया को अनेक्स कर लिया, अभी हम डिस्कस भी कर रहे थे उसको। तब इन कंट्रीज ने रशिया को बाहर कर दिया, तो जी एट वापस से क्या बन गया, जी सेवन हमें बनता हुआ देखने को मिल गया था, ठीक है ना। तो ये तो जी एट और जी सेवन की बात है। सर जी ट्वेंटी क्या है? देखो जैसे जी सेवन वर्क कर रहा था, कई सालों तक वर्क करता रहा, पर कहीं ना कहीं हमें नाइनटीन नाइनटी नाइन में एक एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस देखने को मिला। फिर उस टाइम हमने सोचा कि नहीं यार, ये सारी बातें ये वाले छोटे ग्रुप से तो नहीं हो सकती, ये तो डेवलप्ड कंट्रीज का एक तरह से ग्रुप है ना, इन कंट्रीज़ के अलावा भी हमें और कंट्रीज़ चाहिए। तो हमने कुछ और कंट्रीज़ को भी ऐड किया जो और डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, उनको भी हम साथ में लेकर आए, ठीक है, नाइनटीन नाइनटी नाइन के एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद। और तब जन्म हुआ किसका, जी ट्वेंटी का।
इसके अंदर आप नोटिस करना कि हमारे पास 20 कंट्रीज नहीं है, यहाँ पर 19 कंट्रीज हैं और साथ में आपको यूरोपियन यूनियन देखने को मिलता है, ठीक है। इन कंट्रीज को आप नाम ध्यान में रख लीजिएगा। यूपीएससी 2020 में ये प्रीलिम्स में यही डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ चुके हैं कौन कौन से इसके मेंबर्स होते हैं। तो 1999 में चलो सर जी ट्वेंटी का फॉर्मेशन तो हो गया, पर उस टाइम पर यहाँ पर कौन आते थे? इन देशों के फाइनेंस मिनिस्टर हो गया या लेट्स से जैसे जो सेंट्रल बैंक के गवर्नर्स होते हैं वो आते थे। पर 2007 में हमें ग्लोबल इकोनॉमिक क्राइसिस देखने को मिला। उसके बाद हमने बोला कि नहीं, यहाँ पर ना हमारे जो प्रेसिडेंट है या प्राइम मिनिस्टर साहब हैं वो आने चाहिए, head of state head of government वो भी आने चाहिए। गेटिंग द पॉइंट. तो जी ट्वेंटी को 2007 में हमें एक अपग्रेडेशन देखने को मिल जाता है। अब आज के टाइम पर क्या होता है, ये पर्टिकुलर समिट हर साल होता है। अभी करंट वाला जो समिट है वो इंडिया की प्रेसिडेंसी के अंतर्गत हो रहा है। तो इस तरह से आप इस चीज़ को नोटिस कर सकते हो। एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान में रखनी है कि इस पर्टिकुलर ग्रुप के कोई भी परमानेंट सेक्रेटरीट नहीं है। सर ये काम कैसे करता है? This works under troika. Troika क्या है? यहाँ पर ना तीन कंट्रीज आती हैं। एक अभी वाली कंट्री, जैसे अभी वाली कंट्री कौन है जिसकी प्रेसिडेंसी है? इंडिया। उसके पिछले साल वाली प्रेसिडेंसी दैट इज इंडोनेशिया, और अगले साल आने वाली प्रेसिडेंसी ब्राजील। ये तीनों मिलकर ना बोलते हैं इनको ट्रायोका। ये एक तरह से कंटिन्यूटी इंश्योर करने की कोशिश करती है कि पॉलिसी मेकिंग के अंदर एक तरह की कंटिन्यूटी आए, आपस में मिलकर ये चीज़ों को देखती हैं कि कैसे आगे चीज़ें प्लान करनी होती हैं। तो this is how G twenty works and I hope G twenty tourism meeting के बारे में आपको पता लग गया होगा। अब आज के लेक्चर के बेस के ऊपर मैं आपको ये तीन क्वेश्चंस दे रहा हूँ ट्रू फॉल्स के रिगार्डिंग। मुझे बताइएगा इनमें से क्या ठीक है क्या गलत है। कल जो आपको Homework दिया था उनका मैं आपको क्विकली एक बार आंसर बता देता हूँ। बेलीज बैरियर रीफ, क्या ये लार्जेस्ट रीफ सिस्टम है वर्ल्ड के अंदर? द आंसर इज फॉल्स. ये सेकंड लार्जेस्ट है। सर लार्जेस्ट कौन सी है? That is Australian Great Barrier Reef, that is the largest. दूसरी बात हो रही है गंगोत्री नेशनल पार्क की, क्या ये रिवर भागीरथी के अपर कैचमेंट में है? ठीक है। क्या ये नेपाल के साथ बॉर्डर टच करती है? The answer is false again. ये चाइना के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करती है। तीसरा नेहरू लियाकत पैक्ट की बात करें तो बिल्कुल ये एक बायलैटरल एग्रीमेंट है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में कि कैसे हम माइनॉरिटीज को दोनों कंट्रीज के अंदर ट्रीट करेंगे, तो ये बात बिल्कुल करेक्ट थी। ठीक है, कल मैंने आपको परमितास के बारे में भी पूछा था, तो ये बात भी यहाँ पर बात क्या हो रही है कि वो परफेक्शंस जो कहीं ना कहीं हमारे हेल्प करेंगे बोधिसत्व पाथ को अटेन करने के लिए, उन्हीं को बोलते हैं परमितास। ये आपका आर्ट एंड कल्चर का कह लो, जो आपका, ठीक है ना, आप बुद्धिज्म जैनिज्म पढ़ते हो, वहां पर हमने अच्छे से ये डिस्कशन किया हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये था आज का डिस्कशन। अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel PWOnlyIAS official से इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। तो keep working hard, good bye and good luck.